पेपर सेक्टर जहाँ पे आपको नजर रखनी है। और इनके लिए सबसे बड़ी दिक्कत ये थी ना अनिल जी पिछले कुछ समय में कि रॉ मटेरियल कॉस्ट लगातार बढ़ता जा रहा था और उसके चलते कंपनियां नो डाउट पास ऑन भी कर पा रही थी। लेकिन अब अच्छी खबर ये है कि अब इनके लिए रॉ मटेरियल कॉस्ट जो है वो घटने वाला है, क्योंकि यूरोपियन यूनियन यानी कि ईयू ने भारत को जो वेस्ट पेपर एक्सपोर्ट करते थे उस पर बैन जो है वो हटा दिया है। दरअसल अक्टूबर या सितंबर के आसपास पिछले साल ईयू ने दरअसल भारत या फिर ईयू ने पूरे तरह से जो वेस्ट पेपर के एक्सपोर्ट्स है उसके ऊपर बैन लगा दिया था, क्योंकि कहीं ना कहीं उनके यहाँ खुद क्या किल्लत थी एक्सपोर्ट्स की। इसके अलावा जिस तरह से शिपमेंट्स में दिक्कत हो रही थी कोविड की वजह से, उसके चलते ये बैन जो है वो लगाया गया था और उसका सीधा इम्पैक्ट जो है वो भारत पे हुआ था। क्योंकि भारत जो है, देखिए अब पेपर दो तरीके से बनता है, एक तो आपका जो पेपर पल्प आप लेते हैं उससे बनाते हैं, दूसरा वेस्ट पेपर से बनाते हैं। और भारत में ज़्यादा काफ़ी सारी कंपनी जो है, इनफैक्ट पूरा जो मार्केट अगर आप देखेंगे उसमें करीब करीब 60 से पैंसठ परसेंट के आसपास का मार्केट जो है, जो पेपर बनता है वो वेस्ट पेपर से बनता था। लेकिन क्योंकि ईयू ने बैन लगा दिया था, इसके लिए भारत में वेस्ट पेपर आना बंद हो गया था। इसके चलते जो बचा कुचा वेस्ट पेपर था उसके दाम में लगातार बढ़ोतरी हो रही थी। इनफैक्ट अगर मैं आपको एक आंकड़ा बताऊं तो भारत में जो पर कैपिटा कंजम्पशन है पेपर का वो करीब 20 से 30 किलो के आसपास प्रति साल है और वेस्टर्न कंट्रीज़ में अगर आप देखेंगे तो साढ़े तीन सौ किलो प्रति वर्ष के आसपास का पर कैपिटा कंजम्पशन है, यानी कि वहाँ कंजम्पशन ज़्यादा होता है, इसके लिए वेस्ट पेपर ज़्यादा होता है। इसके लिए भारत जो है ईयू और यूएस से वेस्ट पेपर जो है वो इंपोर्ट करता था। ये अब वेस्ट पेपर के जो दाम है कहीं ना कहीं बढ़ रहे थे, इसके लिए इन कंपनीज को अपने दाम भी बढ़ाने पड़ रहे थे। लेकिन कस्टमर्स को आप एक लिमिट तक ही पास ऑन कर पाएंगे, तो ये दिक्कत कंपनियों को हो रही थी। अब क्योंकि वेस्ट पेपर के दाम जो है वो यहाँ से कम होना शुरू होंगे, क्योंकि ईयू ने अपने ओवरऑल जो इंपोर्ट्स है या फिर जो एक्सपोर्ट्स है उसके ऊपर से बैन हटा दिया है। और इंटरेस्टिंग ये है कि ये जितनी कंपनियां पेपर्स बनाती है उसका ओवरऑल जो रॉ मटेरियल है, जो कंपनियां वेस्ट पेपर से पेपर बनाती है, करीब 70 परसेंट के आसपास का रॉ मटेरियल कॉस्ट जो है वो केवल वेस्ट पेपर का होता है। तो इन कंपनीज के लिए आने वाले दिनों में अच्छे दिन हो सकते हैं, क्योंकि रॉ मटेरियल कॉस्ट जो है वो कम हो सकता है। इसके लिए West Coast paper, Andhra paper, T N T N P L, N R Agarwal, ये तमाम जो पेपर की कंपनीज है ना, वहाँ पे आपको नज़र रखनी है। कुछ और दूसरी बात और एक बता देता हूँ, क्योंकि अब डिमांड भी जो है वो भारत में भारत में इंटैक्ट है, क्योंकि स्कूल्स खुल चुके हैं, ऑफिस खुल चुके हैं, तो एक तरफ डिमांड का फ़ायदा, दूसरी तरफ रॉ मटेरियल कॉस्ट कम होने का फ़ायदा, तो दोहरा फ़ायदा इन कंपनीज को हो सकता है।